एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में रहती थी दो खूबसूरत सी लड़कियाँ, जिनका नाम प्रिया और रिया था। प्रिया और रिया बचपन से ही साथ थी और एक दूसरे की सबसे अच्छी दोस्त थी। वे हमेशा साथ खेलती थी, साथ पढ़ती थी और साथ ही स्कूल भी जाती थी। प्रिया और रिया एक साथ स्कूल जाने के लिए सुबह जल्दी उठ जाती थी। वे साथ में नाश्ता करती थी और फिर हाथ में किताबें और बैग लेकर स्कूल के लिए निकल पड़ती थी। रास्ते में प्रिया और रिया खूब बातें करती थी और हँसी मजाक करती थी। वे एक दूसरे को अपने परिवार के बारे में, अपने सपनों के बारे में और अपनी पसंदीदा चीजों के बारे में बताती थी। स्कूल में प्रिया और रिया हमेशा साथ रहती थी। वे साथ में पढ़ाई करती थी, कक्षा में सवालों के जवाब देती थी और ग्रुप प्रोजेक्ट करती थी। वे एक दूसरे की मदद करती थी और कभी-कभी एक दूसरे से झगड़ा भी करती थी, लेकिन उनकी दोस्ती हमेशा बनी रहती थी। स्कूल के बाद प्रिया और रिया साथ में खेलती थी। वे कभी-कभी पार्क में जाती थी, कभी-कभी अपने घरों में खेलती थी और कभी-कभी फिल्म देखने जाती थी। वे एक दूसरे के साथ बहुत समय बिताती थी और एक दूसरे का साथ बहुत एंजॉय करती थी। एक दिन प्रिया और रिया को पता चला कि उनके स्कूल का एक बड़ा सांस्कृतिक कार्यक्रम होने वाला है। इस कार्यक्रम में सभी छात्रों को भाग लेना था और अपने-अपने टैलेंट का प्रदर्शन करना था। प्रिया और रिया ने भी इस कार्यक्रम में भाग लेने का फैसला किया। उन्होंने तय किया कि वे दोनों साथ में डांस परफॉर्मेंस देंगी। वे हर दिन घंटों तक अभ्यास करती थी और अपने डांस परफॉर्मेंस को बेहतर बनाने के लिए लगातार प्रयास करती थी। सांस्कृतिक कार्यक्रम के दिन प्रिया और रिया बहुत घबराई हुई थी, लेकिन जब उन्होंने स्टेज पर कदम रखा तो उन्हें अपना डर भूल गया। उन्होंने अपने डांस परफॉर्मेंस को बड़े ही शानदार तरीके से पेश किया और सभी दर्शकों की वाहवाही लूट ली। प्रिया और रिया की डांस परफॉर्मेंस को इतना पसंद किया गया कि उन्हें प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वे दोनों बहुत खुश थी और उन्होंने एक दूसरे को गले लगाकर कहा, हमने यह कर दिया। प्रिया और रिया की दोस्ती बहुत खास थी। वे एक दूसरे की ताकत थी और एक दूसरे की कमजोरियां भी समझती थी। वे एक दूसरे की मदद करती थी और एक दूसरे का साथ हमेशा देती थी। उनकी दोस्ती एक उदाहरण है कि सच्ची दोस्ती में कोई शर्त नहीं होती है। एक छोटे से शहर में रहती थी एक खूबसूरत सी लड़की जिसका नाम दिया था। दिया को बचपन से ही पढ़ने का बहुत शौक था। वह अक्सर रात में अपने कमरे में बैठकर घंटों तक किताबें पढ़ती रहती थी। दिया के कमरे में एक बड़ी सी खिड़की थी जिससे रात में चाँद की रोशनी अंदर आ जाती थी। दिया को चाँद की रोशनी में पढ़ना बहुत पसंद था। वह सोचती थी कि चाँद की रोशनी से किताबों में लिखे शब्द और कहानियां जादुई हो जाते हैं।
दिया को हर तरह की किताबें पढ़ना पसंद था। वह कहानियों की किताबें पढ़ती थी, कविताओं की किताबें पढ़ती थी और इतिहास की किताबें भी पढ़ती थी। वह नई चीजें सीखने के लिए बहुत उत्सुक थी और हमेशा नई किताबें पढ़ने के लिए ढूंढती रहती थी। दिया के माता-पिता को भी दिया का पढ़ने का शौक पता था। वह अक्सर दिया को नई किताबें लाकर देते थे और उसे पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करते थे। वे जानते थे कि पढ़ाई से दिया को नई दुनिया देखने का मौका मिलेगा और वह एक समझदार और सफल इंसान बनेगी। एक रात दिया एक नई किताब पढ़ रही थी। वह उस किताब में लिखी कहानी में इतनी खो गई थी कि उसे पता भी नहीं चला कि सुबह हो गई है। जब दिया ने अपनी खिड़की से बाहर देखा तो उसने देखा कि सूरज निकल चुका है। दिया को बहुत अच्छा लगा कि वह रात भर किताब पढ़ती रही। वह जानती थी कि वह किताब पढ़कर बहुत कुछ सीख चुकी है और वह अगली रात भी एक नई किताब पढ़ने के लिए बेताब है। दिया हमेशा याद रखेगी कि कैसे उसने रात में किताब पढ़ना शुरू किया था। वह जानती थी कि किताबें उसे हमेशा खुशी और ज्ञान देंगी।